Hello student, welcome again to my YouTube channel maths by S K Joshi. जैसे आपको पता है कि सीबीएसई का एक नया अपडेट आया है, अब आपको जो आपके एग्ज़ाम होंगे वो दो टर्म में होंगे, term first and term second. तो जो टर्म फर्स्ट का एग्ज़ाम है वो नवंबर दिसंबर में होगा और टर्म सेकंड का एग्ज़ाम मार्च या अप्रैल में होगा। अब दोनों टर्म के एग्ज़ाम में उन्होंने portfolio, एक नई चीज़ बता रखी है, portfolio. Maths का अभी तक वो ऑप्शनल होता था, या तो मॉडल बनता था या portfolio बनता था, लेकिन Mathematics का portfolio कैसे बनाया जाए ये मैं आपको आज बता रहा हूँ। मैं इस सीरीज में आपको हर चैप्टर का portfolio बनवाऊंगा। आज मैं आपको एक चैप्टर का portfolio लाया हूँ, फिर ऐसे हर चैप्टर का portfolio होगा, टर्म फर्स्ट में भी और टर्म सेकंड में भी। तो ये class 10th का भी मैं बता रहा हूँ। आप क्या कर सकते हो, ये portfolio एज इट इज़ बना सकते हो आप। हर चैप्टर का होगा, जो भी आपको टॉपिक मिलेंगे आप उस टॉपिक का portfolio बना सकते हो। तो मेरा पास आज जो है वो है, मैं आपको बता देता हूं बच्चों कि how to make, how to make portfolio of mathematics, mathematics का portfolio कैसे बनाया जाए ये मैं आपको बताता हूं, ठीक है। तो सबसे पहले है बच्चों, जो portfolio बनेगा सबसे पहले ये था कि कितने पेजेस का बनेगा, तो अबाउट 8 टू 12 पेजेस आप ले सकते हो portfolio बनाने के लिए, 8 से और 10 पेजेस ले सकते हो। कुछ टीचर अगर आपको बोल रहे हैं 15 पेज तो आप 15 पेज भी इंक्लूड कर सकते हो, लेकिन 8 टू 12 पेजेस आर इनफ, ठीक है। पहली चीज आपको एक क्लियर। अब हम देखते हैं प्रोसेस क्या है portfolio बनाने का। तो portfolio बनाने का पहला प्रोसेस स्टेप नंबर 1 है मेक अ कवर पेज। आपने क्या करना है, एक कवर पेज बनाना है, but that cover page must be attractive. वो जो आपका कवर पेज होना चाहिए, जो कवर पेज होगा बच्चों, ये बहुत ही आपने अट्रैक्टिव बनाना है, बहुत ही ग्रेसफुल, बहुत ही अच्छा आपने कवर पेज बनाना है, ठीक है। हाँ, ये गलती मत करना, आप प्रिंटेड कवर पेज मत लेना, आप अपने हाथ से ड्राइंग बना के कवर पेज बना सकते हो, ठीक है। यहां पर मैंने को आपको एक आइडिया दिया कि कवर पेज कैसे बनाना है। ये मैंने कुछ कवर पेज डिजाइन किए, आप सेम कवर पेज बना सकते हो या आप कुछ डिफरेंट बना सकते हो। जैसे Maths से रिलेटेड कवर पेज है तो हमने यहाँ पर डाइज बना दी, कुछ डाइज रिलेटेड बना दिया, या Maths से रिलेटेड हमने थ्री डायग्राम, थ्री डी के डायग्राम बना दिए हमने Maths से रिलेटेड, और इसका एक पर्टिकुलर बॉर्डर बना दिया, ठीक है। यहाँ पर आपका स्कूल का नेम आ जाएगा, ये हमारे पास होगा नेम ऑफ द स्कूल, लेकिन ये भी आपने क्रिएटिव वे में लिखना, बहुत ही क्रिएटिव कवर पेज बनाना चाहिए। एक और मैंने आप लोगों के लिए एग्जाम्पल लिया है, यहाँ पर ये इस पेज में देखें आप तो ये सीधे पता चल रहा है कि ये मैथ का हमारे पास portfolio होगा, बिल्कुल Maths से रिलेटेड ये डायग्राम दिख रहे हैं आपको। ये यहाँ कुछ काउंटिंग आ गई, 1 2 3 4, कुछ बुक्स आ गई, और इसका एक बॉर्डर आएगा, पर्टिकुलर बॉर्डर भी आपने देखो Maths के हिसाब से बनाया मैंने, प्लस माइनस इंटू डिवाइड कर रखा है बॉर्डर में भी। तो ऐसा आपने एक बहुत ही अट्रैक्टिव पेज बनाना है। तो ये पहला स्टेप मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया कि हमने एक कवर पेज बनाना है, ठीक है। तो बच्चों मैं आपको एक दो और एग्जाम्पल कवर पेज के दे देता हूं। ये देखिए जरा, ये भी एक Maths से रिलेटेड कवर पेज मैंने बना रखा है और ये भी एक Maths से रिलेटेड कवर पेज। तो ये आपके पास मैंने वन टू थ्री फोर, चार सैंपल आपको कवर पेज के दे दिए कि आप कैसे बना सकते हो, ठीक है। हाँ, तो अब हमारा कवर पेज तैयार हो चुका है। उसके बाद हमने क्या करना, तो पेज नंबर टू बनाना है। स्टेप नंबर टू में आपने क्या करना है, make a page about your introduction. एक और पेज बनाना है सेकंड वाला, जिसमें आप अपना इंट्रोडक्शन लिखोगे। इसके लिए भी मैं आपको एक सैंपल दिखाता हूं कि किस टाइप का आपने डिजाइन करना है। ये मैंने एक इंट्रोडक्शन पेज बनाया, introduction page all about me, यहां पर आ गया। ऑल अबाउट मी से पता चल गया कि ये इंट्रोडक्शन पेज है हमारे पास, ठीक है। I am 15 year old, यहाँ पर आप एज अपने इंडिकेट करना चाहते हो तो लिख सकते हो, यानी एज लिखनी है आपको यहाँ पर एज। और बेटा यहाँ पर कुछ Maths से रिलेटेड आई लव Mathematics मेरे को लगा मैं ये लिख दूं, आप कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हो। माय फेवरेट टॉपिक लिख सकते हो आप, Maths से रिलेटेड कोई फेवरेट टॉपिक लिखना चाहते हो यहाँ पर आप ये इंडिकेट कर सकते हो। ये Maths से related diagram, and you can also make this type of frame and paste your photo, अपनी फोटो लगा दो। ये सबसे बेस्ट मेथड होता है कवर पेज बनाने का। हेलो माय नेम इज, यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा। सपोज दैट मैं बोल रहा हूँ तो hello my name is S K Joshi, मेरा नाम क्या हो गया S.K joshi. और यहाँ पर हम अपनी फोटोग्राफ पेस्ट कर सकते हैं। So this page is about introduction, introduction page कहते हैं इसको, ठीक है। ये portfolio में जरूर लगता है बेटा ये इंट्रोडक्शन पेज। इंट्रोडक्शन पेज बनाने के बाद हमने क्या करना है देखते हैं जरा। ये step number three, make a page of index. Introduction page के बाद portfolio में इंडेक्स जरूर होना चाहिए। तो कैसे इंडेक्स बनाना है मैं बता देता हूं आपको। इस वीडियो में मैं आपको वन बाय वन बता रहा हूं। अगर आप चैनल पे नए हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और बेटा इसको सब्सक्राइब करने के बाद ना ऑल बेल आइकन पे प्रेस कर दें, ताकि जो भी मैं नई चीज़ बनाऊंगा, जो भी सीबीएसई में नया अपडेट होगा वो बनाता रहूंगा और वो तुम तक नोटिफिकेशन आ जाए, तो पता चल जाएगा आपको कि अब क्या चीज़ आने वाली है। न्यू चीज़ जो भी सीबीएसई में इंट्रोड्यूस करेगी वो बताता रहूंगा। तो अब उसके बाद आता है इंडेक्स का नंबर। तो आपने इंडेक्स बनाया, इंडेक्स में आपने ये कंटेंट बता दिया। जैसे मैं ये आपको portfolio बनाऊं प्रोबेबिलिटी के ऊपर बना रहा हूं, तो हमने यहाँ पर क्या कर दिया, introduction of probability page number one, यहाँ पर आप पेज नंबर दे दोगे, जैसे पेज नंबर वन पर है। फिर आता है words are used for probability, क्या क्या वर्ड यूज होते हैं पेज नंबर टू पर। Definition of probability page number मान लो थ्री पर आया। ऐसे टाइप्स ऑफ प्रोबेबिलिटी मान लिया पेज नंबर फाइव पे आया। यहाँ आप ये प्रॉपर इंडेक्स आप बिल्कुल सेम बना सकते हो, क्योंकि मैंने इसी इंडेक्स के ऊपर portfolio बना रखा है, तो आप बिल्कुल एज इट इज आप कॉपी कर सकते हो या अपना इंडेक्स बना सकते हो, ठीक है। अब portfolio में हमने बनाना क्या क्या है वो मैं आपको बताता हूं। चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पे। यहां से मैंने portfolio बनाना शुरू करा।
यहाँ से portfolio बनाना मैथ का शुरू करा। मैथ का portfolio मतलब आपने सिर्फ लिखना नहीं है। जैसे हमने लिखा है what do you think about weather, weather कैसा होगा, probability it may rain today, probability word आ गया, इसका मतलब ये प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबली, प्रोबेबली मीन्स आ गया प्रोबेबिलिटी। तो ये हमारे पास स्टार्टिंग हुआ। नेक्स्ट पेज आप देख सकते हो, ये है हमारे पास what is the chances, chances क्या है, ये हमने इंडेक्स में इंडिकेट करा था। तो प्रोबेबिलिटी के लिए कौन कौन से वर्ड यूज होते हैं, तो चांस आ गया हमारे पास, चांस वर्ड आ गया। Doubt, it may be doubt, जैसे ना I have doubt that he will pass the examination, मेरे को डाउट है कि वो एग्जामिनेशन पास करेगा कि नहीं करेगा। तो ये टॉपिक आ गया, कौन कौन से वर्ड उसके लिए यूज हो, यूज हो रहे हैं प्रोबेबिलिटी के लिए, ठीक है। ये हमारे पास आ गया प्रोबेबिलिटी के लिए, प्रोबेबिलिटी, डाउट हो गया, चांसेस हो गया, मे हो गया, ये वर्ड यूज होंगे। तो ये पूरा portfolio बना रखा है, मैं साइड में रह के आपको पूरा दिखा देता हूँ। आप क्या करो, इस portfolio को कॉपी कर लेना या वीडियो डाउनलोड करके आप देख लेना और एज इट इज आप बना सकते हो अगर प्रोबेबिलिटी आपको टॉपिक मिला है। नेक्स्ट देखते हैं हम, ये मैंने बता रखा है प्रोबेबिलिटी क्या है, इसकी डेफिनेशन है, फिर उससे रिलेटेड आप कुछ क्वेश्चंस बना सकते हो इस टाइप के। तो ये हमारे पास अगले कुछ क्वेश्चन है कि क्या ये प्रोबेबिलिटी हो सकती है, नहीं हो सकती है ना। तो मैं वन बाय वन आपको दिखा देता हूँ, आप बिल्कुल ऐसे portfolio बना सकते हो। अब देखो ये मैंने बनाया what is the probability of the thumb. यहाँ पर जो जितनी भी हमारे हाथ हैं इसमें जो थंब है, फिंगर में थंब भी इंक्लूड होता है, तो इस थंब की हमें प्रोबेबिलिटी बनानी है। अब इसके लिए क्या क्या हमने लिख दिया आंसर यहाँ पर। तो इस टाइप की क्रिएटिविटी आप कर सकते हो। ये एक हमने देखा पॉकेट सी बनाई और इसमें एक हमने स्लिप रख दी। अब जो भी यहाँ पर थंब की प्रोबेबिलिटी होगी, जितने थंब होंगे, आप क्या कर दोगे, इस स्लिप को यहाँ से निकाला और इसके अंदर आंसर लिख दिया। टीचर इस स्लिप को निकाल के देखेगा और आंसर देखेगा। तो इस टाइप की आप क्रिएटिविटी कर सकते हो portfolio में, इस टाइप के पॉकेट्स वगैरह बनते हैं, ठीक है। आई होप समझ में आया होगा। बाकी ये थ्योरिकल पार्ट आएगा, टाइप्स ऑफ प्रोबेबिलिटी में साइड रह के आप दिखा देता हूँ, आप इसको कॉपी कर लेना या स्क्रीनशॉट ले लेना। इस टाइप का ये हमारे पास ये पूरी थ्योरी आएगी, प्रोबेबिलिटी हैपनिंग और नॉट हैपनिंग, टोटल वन आ गई प्रोबेबिलिटी। ये मैं साइड इसलिए हूँ ताकि आपको दिख सके। ये फिलअप आ जाते हैं, फिलअप आप कर सकते हो, फिलअप देख सकते हो आपके इसमें। इसी टाइप से कॉइन की प्रोबेबिलिटी है, देखो कॉइन में क्या प्रोबेबिलिटी यूज होनी, तो ये पूरा मैंने आपके लिए बना रखा कि कॉइन को टॉस करने पे हेड आएगा, टेल, टेल आएगा एक बार टॉस करने पे, दो बार टॉस किया हमने कॉइन को तो ये हमारे पास आउटकम्स आए। तो इस टाइप का हमारे पास आपको ये मैंने बता रखा, ठीक है। और मैं यहाँ पर आपको बता सकता हूँ ये कॉइन के हमारे बारे में है प्रोबेबिलिटी, तो बिल्कुल सेम आपने बनाना, पूरा मैंने आपके लिए बना के रख रखा है कि अगर एक डाइस है, डाइस को हम रोल करते हैं तो क्या क्या आउटकम्स आते हैं। वन बार रोल करेंगे तो one two three four five six, two times roll करेंगे तो ये आएगा।
एज इट इज़ बस आपने टेपना है एक तरह से, मैंने आपके लिए बहुत सिंपल कर दिया। प्राइम नंबर कौन कौन से हैं, तो ये आपका portfolio पहला वाला बन गया, ठीक है। जैसे ये देखो, if a die is thrown what is the probability of getting, अब ये हमने क्वेश्चन डाल दिए और इनके आंसर के लिए आप ऐसी पॉकेट्स बना सकते हो। इन पॉकेट में क्या डाल दो, आंसर डाल दो, है ना, कि फर्स्ट वाले का आंसर इस पॉकेट में, फर्स्ट सेकंड थर्ड का इसमें, फोर्थ फिफ्थ का आंसर इस पॉकेट में। तो इस टाइप की आपने क्रिएटिविटी करनी है, ठीक है। आगे बात समझ में। यहाँ पर हाँ, portfolio में ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, बहुत इंपॉर्टेंट पेज है लास्ट वाला। यहाँ पर आएगा माई रिकॉर्ड। माई रिकॉर्ड में आप क्या कर सकते हो, अपना कोई एक जो क्लास टेस्ट पेपर होगा उसको आप लगा सकते हो, क्लास टेस्ट जो हुआ है उसको लगा सकते हो, ठीक है। At the last you should paste your photo copy of your class test. Portfolio में क्लास टेस्ट जरूर लगता है, तो क्लास टेस्ट की फोटो कॉपी यहाँ पे आप लगा सकते हो, ठीक है, okay. For other portfolio of chapter number 12, इसके बाद चैप्टर नंबर 12 एरिया रिलेटेड टू सर्कल का portfolio भेजूंगा मैं। फिर chapter number 3 linear equation in two variable, तो ये अपकमिंग वीडियो में आपको बताऊंगा। आई होप आपको वीडियो समझ में आएगी। तो थैंक यू बेटा, थैंक यू सो मच देखने के लिए। लाइक जरूर करना, आप सब्सक्राइब करना, और बस आपका सपोर्ट चाहिए, आपका प्यार चाहिए मेरे को। बाकी जो भी हमारे पास आते रहेंगे, जो भी मेरे पास नए टॉपिक आते रहेंगे उस पर आपको वीडियो देता रहूँगा, ठीक है। ये मैंने portfolio, मेरे को लग रहा था कि portfolio आप लोगों को कैसे बनाओगे, आपके माइंड में कंफ्यूजन होगी, तो मैं इसका portfolio का मैंने आपका समाधान किया। और हर चैप्टर की मैं portfolio आपको जरूर दूंगा, हर चैप्टर की, तो जिसकी भी बनानी है आप सीधे कॉपी पेस्ट कर सकते हो यहाँ से। कॉपी पेस्ट मतलब करना पड़ेगा लेकिन आइडिया मिल जाएगा।